नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study IQ Academy में स्वागत है। आप सभी इस वीडियो को देख रहे होंगे दोस्तों, बीएसटीसी में आपको बताने वाला हूं महत्वपूर्ण जानकारी। बीएसटीसी आप सभी कर रहे होंगे बीएसटीसी की तैयारी वगैरह, और आपको इंतजार होगा कि इसके फॉर्म कब भराए जाएंगे। दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं आपको एक महत्वपूर्ण न्यूज़ है, आपकी जो एजेंसी है मतलब एग्जाम कौन करवाएगा वो जो है गठित हो चुकी है, उसकी वीडियो आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, पूरी डिटेल के साथ देख लेना। और मैं आपको ये 2020 का नोटिफिकेशन बता रहा हूँ दोस्तों, अभी 2021 का नहीं आया है, 2021 का जल्दी आ जाएगा, या तो इसी महीने में आ जाएगा लगभग अप्रैल में, ठीक है। तो नोटिफिकेशन आ जाएगा, जैसे ऑफिशियल आएगा वो भी बता दूंगा। परंतु बहुत सारे विद्यार्थी को जानने के उत्सुक होंगे कि सर हमें थोड़ी बहुत जानकारी तो होना चाहिए कि सिलेबस क्या होगा और अन्य जो महत्वपूर्ण जानकारी, योग्यता क्या होगी, ये सारी जानकारी मैं बताऊंगा। पेपर कितने नंबर का होता है सारी वीडियो में मिलेगी आपको, ध्यान से देखना। तो ये आप देख लेना। चलिए आपको पूरी जानकारी बताता हूँ। यहाँ पर आपके लिए महत्वपूर्ण है शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, तो पात्रता आप देख लीजिएगा, उच्च माध्यमिक परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा में न्यूनतम अंक प्रतिशत विभिन्न वर्गों के लिए निम्नानुसार, यानी कि आपकी या तो बारहवीं पास होना चाहिए या बारहवीं में आप पढ़ रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब इसमें जो है कुछ रखा गया है क्राइटेरिया भी, यानी कि जाति वाइज रखा गया है, यहाँ पर किस जाति के लिए कितने प्रतिशत मार्क्स जो है आपके बारहवीं में होने ही होने चाहिए। तो यहाँ पर सामान्य के लिए कितने होने चाहिए, पचास प्रतिशत, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए पैंतालीस परसेंट। और मैं एक और बता दूं, अब जो ई डब्ल्यू एस है, ई डब्ल्यू एस में भी पैंतालीस परसेंट चाहिए। कितना, पैंतालीस परसेंट मार्क्स चाहिए। अब इसमें भी क्या है, आरक्षण दे दिया गया है। और ओ बी सी बात करें तो पैंतालीस परसेंट, दिव्यांग पैंतालीस परसेंट, सामान्य वर्ग की विधवा, परित्यक्ता, तलाकशुदा महिलाओं के लिए पैंतालीस परसेंट मार्क्स चाहिए। ये बारहवीं की बात कर रहा हूँ मैं दोस्तों आपकी। तो चलिए आप देखते हैं आगे क्या है आपके लिए महत्वपूर्ण, और आगे आपके लिए पूरी जानकारी बता रहा हूँ। आयु सीमा जो दोस्तों आपकी होगी इसमें क्या होगी, आवेदन की जो आयु सीमा है एक जुलाई, एक जुलाई 2021 के अनुसार। दोस्तों यहाँ पर 2020 लिखा हुआ है, परंतु 2020 को काट दीजिएगा, अब नया नोटिफिकेशन आएगा। तो एक जुलाई 2021 के अनुसार आपकी 28 वर्ष से जो है आयु सीमा ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और न्यूनतम जो है आप बारहवीं में पढ़ने होनी चाहिए, बस इतना ही है। और न्यूनतम कोई योग्यता आयु सीमा नहीं है इसकी, इसकी अधिकतम है 28 वर्ष। और विधवा, तलाकशुदा एवं परित्यक्ता महिलाओं, राजकीय शिक्षकों के लिए आयु सीमा में कोई प्रबंध नहीं किया गया है। अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कम, कमजोर वगैरह, इन सभी के लिए क्या है, आयु सीमा में जो है छूट दिए होगी, यानी कि सरकार के नियमों के अनुसार इसमें जो है छूट दी जाएगी, ये आपको पता है। और दोस्तों ई डब्ल्यू एस के लिए भी दी जाएगी इस बार। आप देख रहे होंगे दोस्तों इस बार जो भर्तियां वगैरह है उन सभी में जो है ई डब्ल्यू एस को जो है आरक्षण दिया जा रहा है।
और देखिएगा यहाँ पर क्या जानकारी, इसके अलावा आवेदन प्रक्रिया किस प्रकार होगी। ऑनलाइन आवेदन जो है, जो ऑफिशियल वेबसाइट दोबारा से इस बार जारी की जाएगी और ऑफिशियल वेबसाइट ये भी देख सकते हो, pre D L E D dot com, ठीक है, ये वेबसाइट देख सकते हो, इसके माध्यम से आप जो है फॉर्म भर सकते हैं। और तीस रुपये जो है यहाँ पर ई मित्र का चार्ज लगेगा आपको प्रत्येक विद्यार्थी का। और फॉर्म का जो फीस है वो आप ऑनलाइन जमा कर सकते हो। और आपको आवेदन शुल्क क्या लगेगा, यानी कि आपके जो पेमेंट लगने वाला है फॉर्म भरने के लिए, वो देखो सामान्य और संस्कृत दोनों का आप एक साथ फॉर्म भरना चाहते हो तो आपके मतलब सामान्य और संस्कृत में से एक पाठ्यक्रम में भरना चाहते हो तो चार सौ रुपये लगेंगे, और दोनों में भरना चाहते हो आप संस्कृत में भी और सामान्य में तो पचास रुपये ज़्यादा लगेंगे, साढ़े चार सौ रुपये लगेंगे। कितने लगेंगे? साढ़े चार सौ रुपये लगेंगे। और देखो यहाँ पर आवेदक वेबसाइट पर उपलब्ध विस्तृत दिशा निर्देश ध्यान से पढ़ लें, मैं भी बता रहा हूँ आपको। और यहाँ पर जो कार्यालय वगैरह है ये अलग से जो है नई नए जो नंबर वगैरह है वो दोबारा से जारी किए जाएंगे, आप इन्हें नंबरों को नोट मत कीजिएगा। जो जानकारी आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो बता रहा हूँ मैं। और अब के लिए यहाँ पर और क्या जानकारी होगी ये सारी जानकारी मैं बता देता हूँ। चलिए आपके लिए इम्पोर्टेंट सारी जानकारी नीचे दी गई है, कुछ जानकारी वो देख लीजिएगा। सिलेबस वगैरह ये बता देता हूँ आपको। परीक्षा आयोजित प्रक्रिया, परीक्षा आयोजित प्रक्रिया आप देख सकते हो यहाँ पर। ये तो जिस टाइम का जो है नोटिफिकेशन जारी किया गया है, अब दोबारा से आएगा जब डेट में आपको बता दूंगा। ये डेट पिछली बार की है। और एडमिट कार्ड वगैरह आपके जो है, आपकी जो परीक्षा तिथि होती है उसे सात दिन पहले आ जाते हैं। और इस बार भी जो आपकी एग्ज़ाम है लगभग जून जुलाई के आसपास होगी। कब होगी? जून जुलाई के आसपास होगी, क्योंकि बारहवीं की एग्ज़ाम लगने के बाद ही होती है दोस्तों ये। अब यहाँ पर प्रश्न पत्र का जो प्रकार देखो, एक प्रश्न होता है जो आपका तीन नंबर का होता है। कितने नंबर का होता है? तीन नंबर का एक प्रश्न होता है। विषय खंड वगैरह देख लो, प्रश्नों की संख्या, तो मानसिक योग्यता जो है आपके प्रश्न पचास प्रश्न आएंगे डेढ़ सौ नंबरों के। राजस्थान की सामान्य जानकारी आएगी पचास क्वेश्चन एक सौ पचास नंबर के। शिक्षण अभिक्षमता आएगी आपकी पचास क्वेश्चन एक सौ पचास नंबर के। अंग्रेजी आएगी बीस क्वेश्चन साठ नंबर के। संस्कृत तीस क्वेश्चन तीस नब्बे नंबर के। हिंदी तीस क्वेश्चन नब्बे नंबर के। और एक बात बता दूं दोस्तों, यहाँ पर आपको जो है संस्कृत वगैरह इनमें से एक लेना होता है, ठीक है ना। तो आप देख रहे होंगे ये पूरा पेपर होता है, साढ़े चार सौ नंबर तो ये हो गए। और इस प्रकार ये सारा देख सकते हो, संस्कृत और हिंदी में से आपको एक लेना है, या तो संस्कृत ले लो या हिंदी ले लो, दोनों में से एक क्वेश्चन करना होता है इनका। और ये आपके नंबर हो गए डेढ़ सौ और डेढ़ सौ, ये देखो कितने नंबर का पेपर हो गया आपके, छः सौ नंबरों का, छः सौ पूर्णांकों का ये पेपर होता है कुल मिलाकर के। और टोटल प्रश्न होते हैं आपके दो सौ, कितने होते हैं? दो सौ तीस और ये सारा मिला के पचास और ये हो गए पचास, दो सौ क्वेश्चन हो गए, छः सौ नंबर के क्वेश्चन तीन नंबर का हो गया। तो इस प्रकार आप देख सकते हो ये सारी जानकारी है आपके लिए। और जो आपका पेपर होता है वो ऑफलाइन होता है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप आपका पेपर आएगा। और इसमें जो सीरीज होती है आपके पेपर की वो ए बी सी डी प्रकार की सीरीज होती है। ओ एम आर सीट कैसे भरते हैं यदि आपको जानना है तो आप नीचे कमेंट करना, मैं नीचे ज़रूर बता दूंगा। और आपको जो एग्जाम सेंटर में जो है पेन लेके जाना है वो काला या नीला पेन लेके जाना है। कौन सा पेन? काला या नीला वाला पेन आपको लेकर के जाना होगा।
अब यहाँ पर जो है आप सिलेबस भी देख सकते हो, अलग से भी मैं वीडियो बना दूंगा वैसे सिलेबस की, पर यहाँ भी आपको बता देता हूँ। पाठ्यक्रम की संक्षिप्त रूपरेखा देखो, अधिकतम 150 अंक के मेंटल एबिलिटी यानी कि मानसिक योग्यता के 50%, रीजनिंग में तार्किक योग्यता, एनालॉजी मतलब दो वस्तुओं की आंशिक क्षमता या समरूपता, और यहाँ पर देखो विभेदीकरण और संबद्धता विश्लेषण, उसके अलावा तार्किक चिंतन। और इसके बाद बात करते हैं राजस्थान की जानकारी, 50 क्वेश्चन होंगे 150 नंबर के। ऐतिहासिक पक्ष, राजनीतिक पक्ष, कला संस्कृति, साहित्य पक्ष, आर्थिक पक्ष, उसके अलावा भौगोलिक पक्ष, लोक जीवन, सामाजिक पक्ष, पर्यटन पक्ष, इस प्रकार राजस्थान में पूछे जाएंगे। टीचिंग एप्टीट्यूड मतलब शिक्षण अभिक्षमता जो है 50 क्वेश्चन आएंगे 150 नंबर के। शिक्षण अधिगमन मैं बता दूंगा दोस्तों ये प्रश्न कैसे आते हैं, पिछले साल का पेपर भी बताऊंगा, आपको जानना है तो बने रहिएगा हमारे साथ, कमेंट करना। नेतृत्व गुण, सर्जनात्मकता और इसके इसी के अलावा सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, संप्रेक्षण कौशल और व्यावसायिक अभिवृत्ति और सामाजिक संवेदनशीलता, ये सारे जो है आपके बीएसटीसी में आने वाले हैं। इसके अलावा लैंग्वेज एबिलिटी, भाषा योग्यता, 50 क्वेश्चन आएंगे टोटल मिला करके, यानी कि आपको हिंदी और इंग्लिश में दोनों में से कोई लेना है, और 20 क्वेश्चन इंग्लिश के आएंगे 60 नंबर के, तो आपको कंपलसरी लेना है। जैसे comprehension, spotting error, narration, preposition, article, तो ये सब इस प्रकार के जो है आपसे पूछे जाएंगे। तो आप देख लो, सिलेबस का स्क्रीनशॉट ले लो। और संस्कृत और हिंदी में से जो है एक आपको लेना है, अथवा लगा हुआ है ना यहाँ पर, तो अथवा का मतलब होता है एक लेना है दोनों में से। तो संस्कृत का सिलेबस ये है और हिंदी का है शब्द ज्ञान, पर्यायवाची, विलोम शब्द वगैरह, उपसर्ग, संधि, समास, ये सारा प्रत्यय वगैरह, तो ये आपको पढ़ना होगा। और काउंसलिंग के समय जो है आपको ये जो है नोटिस नीचे दिया गया है, ये आपको घोषणा करनी होगी। ये काउंसलिंग के टाइम में मैं आपको बता दूंगा फिर से, है ना, नहीं आएगा जब मैं बता दूंगा। और आपको जो है दस्तावेज वगैरह लगा करके ये काउंसलिंग करवाने के लिए आपको जाना होगा। आशा करता हूँ ये आपको जो है मेरे द्वारा दी गई महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी लोगों को पसंद आई होगी। और मैं सिलेबस की अलग से भी वीडियो बना दूंगा, मैंने साथ में इसमें भी बता दिया है। और आशा करता हूँ आप सभी बच्चे अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। और आप बारहवीं में हो या बारहवीं कर लिए आपने फिर भी तैयारी कर रहे हो, तो आपके सभी के लिए मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। और जारी रखिएगा दोस्तों, बीएसटीसी की सारी जानकारी हमारे चैनल के द्वारा उपलब्ध करवा दी जाएगी, जैसा कि पिछले सालों में भी लगातार उपलब्ध करवाई जा रही है। सबसे पहले अपडेट देने के लिए हमारा चैनल जो है राजस्थान में एक प्रसिद्ध चैनल है दोस्तों। आशा करता हूँ आप सभी को पता होगा, नहीं पता है तो अपने दोस्तों को भी बताइएगा, सभी को पता लगे कि बीएसटीसी की सारी जानकारी कहाँ पर मिलने वाली है।